हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel RK centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक ऐसे टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो देखिए आज का टॉपिक क्या होने वाला है दोस्तों, तो आज का टॉपिक जो है ना इस प्रकार से है कि प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपाय। क्वेश्चन क्या है, टॉपिक आपका क्या रहेगा कि प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपाय, कि आखिर प्रदूषण को हम लोग किस प्रकार से नियंत्रित कर सकते हैं। और उससे रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन भी पूछा गया है कि प्रदूषण को कैसे संरक्षण एवं नियंत्रित कर सकते हैं, कि प्रदूषण से हम लोग कैसे बच सकते हैं और इसको कैसे नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है हमारे एग्जामिनेशन के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है, उसके साथ साथ हमारे पर्यावरण के सुरक्षा के लिए जो है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक इजी सा लैंग्वेज में इसको जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर कैसे हम लोग पर्यावरण को प्रदूषण से बचा सकते हैं, ठीक है, और कैसे हम लोग इसको नियंत्रित कर सकते हैं, ये चीज़ों को हम लोग जानते हैं। उसके साथ साथ आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं दोस्तों, क्योंकि इसका पीडीएफ जो है आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो पीडीएफ कहाँ मिलेगा, पीडीएफ के लिए जो आपको Teligram group में जुड़ना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। वहां से आप लोग क्या कर सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे दोस्तों, उसका लिंक भी जो है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप लोग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख सकते हैं मेजर इकोनॉमिक्स 4 का, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि आखिर प्रदूषण को कैसे संरक्षित या नियंत्रित किया जा सकता है ना। अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, प्रस्तावना लिखना है। प्रस्तावना का मतलब है कि सबसे पहले हम लोग को लिखना है कि प्रदूषण हम लोग किसको कहते हैं, है ना। तो देखिए बताया क्या है कि हमारे आसपास हमारे आसपास के पाए जाने वाले जितने भी पदार्थ होते हैं, चाहे वो जीव जंतु हो, नदी तालाब हो, खेत हो, पेड़ पौधे हो, और इसके समूह को इसके समूह को ही हम लोग क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं। अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि हमारे आसपास के पाए जाने वाले जितने भी पदार्थ हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं। लेकिन बताया गया है, लेकिन जब इस पर्यावरण में, लेकिन क्या होता है कि जब इस पर्यावरण में कुछ हानिकारक तत्व मिल जाते हैं ना, जब पानी में, ठीक है, हवा में, पेड़ पौधों में जब कुछ हानिकारक तत्व मिल जाते हैं ना, तो इससे क्या होता है कि हमारा पर्यावरण जो है ना प्रदूषित हो जाता है। क्या होता है, हमारा पर्यावरण प्रदूषित हो जाता है, और इसी को जो है हम लोग प्रदूषण के नाम से जानते हैं, ठीक है।
यहाँ तक हम लोग समझ गए इसके प्रस्तावना को, क्योंकि ये लिखना जो है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपको ये नहीं पूछेगा कि बाबू तुम बोल के बता दो, ठीक है। बोलने के लिए बोलेगा क्या वहाँ पे, बोलेगा स्टेज पे जाओ वहाँ पे बोलो, नहीं ना, वहाँ पे लिखने के लिए देगा आपको, ठीक है। तो किस प्रकार से लिखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको स्टार्टिंग में सबसे पहले प्रस्तावना लिखना है, चाहे वो आपको प्रदूषण संरक्षण के उपाय के बारे में लिखे, फिर भी आपको वहाँ पर प्रस्तावना लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए एक झलक में जो है ना हम लोग प्रदूषण के बारे में समझ लेते हैं कि प्रदूषण आखिर है क्या चीज़, प्रदूषण आखिर है क्या चीज़, ठीक है। तो देखिए बताया क्या है कि प्रदूषण एक प्रकार का अत्यंत धीमा जहर है। प्रदूषण क्या है, एक प्रकार का जहर है जो धीरे धीरे कार्य करता है, ठीक है, जो हवा, पानी, धूल आदि के माध्यम से न केवल मनुष्य के शरीर में प्रवेश करता है, उसके साथ साथ उसे क्या कर देता है, रोग ग्रसित कर देता है, ठीक है।
उसके साथ साथ ये जीव जंतु, पशु पक्षी, पेड़ पौधे और वनस्पतियों को भी सड़ा गला करके नष्ट कर देता है। देखिए क्या बोला गया है कि प्रदूषण जो है ना एक प्रकार का एक ऐसा जहर होता है ना जो धीरे धीरे कार्य करता है, ठीक है। उसके साथ साथ वो क्या करता है, हवा को, पानी को और धूल के माध्यम से जो है ना केवल मनुष्य को ही नहीं, जीव जंतुओं को, पशु पंछियों को, पेड़ पौधों को और प्राकृतिक वनस्पतियों को भी क्या कर देता है, धीरे धीरे खत्म कर देता है, मीन्स सड़ा गला करके राख कर देता है, ठीक है। दूसरा बोला क्या है कि आज अर्थात प्रदूषण के कारण ही विश्व में प्राणियों का अस्तित्व खतरे में पड़ गया। मीन्स अभी की बात करें तो प्रदूषण के कारण ही जो है ना विश्व में प्राणियों का अस्तित्व जो है ना खतरे में पड़ गया है। लोग जो है ना अपने हित के लिए, अपने विकास के लिए उद्योग धंधा का स्थापना करते हैं, हर चीज़ों का स्थापना करते हैं, लेकिन पर्यावरण पे ध्यान नहीं दिया जाता है, ठीक है। लोग क्या करते हैं, सड़क बनाते हैं, ठीक है, मीन्स सर, सरकार जो है सड़क बनाती है तो पेड़ों की कटाई कर देती है, लेकिन ये नहीं सोचती है ना कि उससे कितना हानि होता है, पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाता है। आगे बताया गया है कि इसी कारण बहुत से प्राणी, जीव जंतु, पशु पक्षी, वन्य प्राणी इस संसार से विलुप्त हो गए हैं, उनका अस्तित्व ही समाप्त हो गया, ठीक है। और प्रदूषण के कारण ही क्या हुआ दोस्तों, इस पृथ्वी से बहुत से प्राणी जो है, जीव जंतु जो है, पशु पंछी और वन्य प्राणी जो है ना यहाँ से क्या हो गए, विलुप्त हो गए हैं और उनका अस्तित्व जो है ना पृथ्वी से खत्म हो गया है, ठीक है। उसके साथ साथ बताया गया है कि यही नहीं, प्रदूषण अनेक भयानक बीमारियों को जन्म देता है। उसके साथ साथ प्रदूषण इतना ही नहीं, प्रदूषण जो है ना अनेक प्रकार के बीमारियों को भी क्या करता है, जन्म देता है। जैसे कि कैंसर हो गया, रक्तचाप हो गया, शुगर हो गया, दमा हो गया, हैजा हो गया, मलेरिया, चर्म रोग, नेत्र रोग और स्वाइन फ्लू जैसे सारा जो विश्व जो है ना वो क्या है, बीमारियों से ग्रसित है। किसके कारण? प्रदूषण के ही कारण, ठीक है। और ये जो है किसका फल है, प्रदूषण का ही प्रतिफल है। देखिए कहा जाता है कि आज पूरा पर्यावरण बीमार है। आज जो है पूरा पर्यावरण बीमार है। पर्यावरण बीमार कहने का मतलब है कि पर्यावरण से संबंधित जितने भी लोग हैं, जितने भी जीव जंतु हैं, सारे के सारे क्या है, रोगग्रसित हो चुके हैं। ये बताया गया है अर्थात आज हम हम ऐसे पर्यावरण में जी रहे हैं जहां हम सब किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित हैं। कहा गया है कि आज हम लोग ऐसे पर्यावरण में जी रहे हैं ना जहाँ पे हम लोग किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित हैं ही। मीन्स ऐसा हम लोग नहीं कह सकते हैं कि हम लोग पूरा स्वस्थ है, सो ठीक है, क्योंकि कोई ना कोई बीमारी जो है आपको अटैच जरूर करेगी। आगे बताया गया है कि आज सारे संसार में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो बीमार ना हो। कि आज का युग में जो है ना ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जिसको कोई ना कोई बीमारी ना हो, ठीक है। हर कोई जो है ना बीमारी से ग्रसित है, ठीक है। ये किसके कारण हुआ है, प्रदूषण के कारण हुआ है।
आगे बताया गया कि प्रदूषण के कारण आज बहुत बड़ा संकट उपस्थित हो गया और प्रदूषण के कारण जो है ना आज आज क्या हुआ है कि बहुत बड़ा संकट जो है ना उपस्थित हो गया है, मीन्स संकट आ चुका है। यूरोप के यंत्र प्रधान देशों में तो वैज्ञानिकों ने बहुत पहले ही इसके विरुद्ध चेतावनी दी थी, ठीक है। मतलब यूरोप के यंत्र प्रधान देश जो थे उसमें से वैज्ञानिकों ने पहले ही सूचना दे दिया था कि इस प्रकार से अगर प्रदूषण फैलाया जाएगा तो लोग क्या हो जाएंगे, बीमारियों से ग्रसित हो जाएंगे। लेकिन लेकिन जो है ना उस समय उस पर कोई ध्यान दिया गया था क्या? नहीं, कोई ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है, फालतू बोल रहा है, ठीक है। इस प्रकार से लोग जो है ना उसको माइंड से ही निकाल दिए कि ये क्या बोल रहे हैं, गलत बोला जा रहा है, ठीक है। फलतः आज सारा विश्व जो है इसके कारण चिंतित है और वही कारण हुआ कि आज पूरा विश्व जो है ना इसके कारण क्या हो चुका है, चिंतित हो चुका है। और सन 1972 में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस समस्या के निदान के लिए विश्व के अनेक देशों ने मिलकर के विचार किया, जिसमें से भारत भी शामिल है। उसके बाद क्या हुआ कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है ना इस समस्या के निदान के लिए, इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए जो है ना पूरा विश्व जो है, पूरा विश्व के अनेक देशों ने मिलकर के क्या किया, विचार किया, जिसमें से भारत भी क्या था, शामिल था, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग एक झलक इसको देख लिए कि क्या था पर्यावरण प्रदूषण और कैसे इसको नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग देखते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार, कि आखिर पर्यावरण प्रदूषण जो है ना कितना प्रकार का होता है। पर्यावरण प्रदूषण या आए या तो प्रदूषण आए, ठीक है, बिल्कुल सेम है। देखिए लिखा गया है कि पर्यावरण प्रदूषण कई तरह का होता है। पर्यावरण प्रदूषण की बात करें तो यह जो है ना वो कई प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से वायु, जल, मृदा और ध्वनि प्रदूषण जो है ना यही चारों को पर्यावरण से को सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं। मीन्स बोला गया है कि वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण ही जो है ना पर्यावरण को ज़्यादा क्या करता है, प्रदूषित करता है और प्रभावित करता है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा थोड़ा हम लोग जान लेते हैं वायु प्रदूषण क्या है, ठीक है, और इसके संरक्षण के उपाय क्या क्या है ये भी हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए कहा गया है वातावरण में जहरीली गैसों के मिलाप से, वातावरण में जब जहरीली गैस मिल जाता है तो उससे क्या होता है, वायु प्रदूषण की उत्पत्ति होती है, उससे वायु प्रदूषण होता है। इसका मुख्य कारण उद्योगों और वाहनों से निकलने वाला धुआं है। इसका मुख्य कारण क्या है, उद्योगों से निकलने वाला धुआं और वाहनों से निकलने वाला धुआं है, जिसके कारण बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न होती है। इसके कारण क्या होता है, बहुत सारी बीमारियां जो है उत्पन्न होती है, जैसे कि सांस लेने में दिक्कत आदि, ठीक है। इस प्रकार की समस्याएं जो है ना लोगों को होती है, ठीक है। किसके कारण, वायु प्रदूषण के कारण। आगे बताया गया है कि जल प्रदूषण बोला गया है कि बढ़ती जनसंख्या और लगातार कारखाने और फैक्ट्रियों के बहने वाला गंदा जल एवं रासायनिक पदार्थ जल प्रदूषण का मुख्य कारण है। होता क्या है कि बढ़ती जनसंख्या जो है और लगातार कारखाने खुलने, क्या होता है फैक्ट्रियां और उसके साथ साथ उस कारखानों से निकलने वाला जो गंदा पानी होता है, कूड़ा कचरा जो होता है, वो कहाँ फेंक दिया जाता है, जलों में फेंक दिया जाता है, नदियों में फेंक दिया जाता है, जिससे क्या होता है दोस्तों, जल जो है प्रदूषित हो जाता है।
फिर तीसरा बोला गया है कि ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण क्या है? देखिए बोला गया है कि इस प्रदूषण का मुख्य कारण कारखानों में चलने वाली मशीनों की आवाज़ है, ठीक है। उसके साथ साथ यातायात का शोर है, मोटर गाड़ियों की आवाज़ है, लाउडस्पीकर ध्वनि है, पटाखे फूटना है, या आदि से ध्वनि प्रदूषण फैलता है। मीन्स अगर ध्वनि प्रदूषण की बात करें तो ध्वनि प्रदूषण जो है ना, मीन्स मशीनों की आवाज़, बड़ा बड़ा मशीन होता है, उस उससे निकलने वाले तेज़ आवाज़ से होता है, लाउड स्पीकर बजाने से होता है, है ना, पटाखे फूटने से होता है, गाड़ियों की आवाज़ आने से जो है ना क्या होता है, ध्वनि प्रदूषण होता है, जो लोगों के लिए जो है ना हानिकारक होता है, ठीक है। उसके साथ साथ लास्ट में आता है मृदा प्रदूषण। क्या आता है? मृदा प्रदूषण। देखिए बताया गया है कि खेतों में लगातार खतरनाक रासायनिक खाद उपयोग से, मीन्स अगर खेतों में हम लोग लगातार जो है खतरनाक प्रकार के रासायनिक खादों का उपयोग करेंगे तथा प्लास्टिक एवं अजैविक कचरे से मृदा प्रदूषण की समस्या होती है, ठीक है। अगर हम लोग प्लास्टिक के सामानों का यूज़ करेंगे, ठीक है, इसको कहीं भी फेंक देंगे तो उससे क्या होगा, मृदा प्रदूषण फैलेगा, जिसकी वजह से मिट्टी क्या हो जाएगी, अनुपजाऊ हो जाएगी, ठीक है। और मान लीजिए अगर हम लोग मिट्टी में जो है कूड़ा कचरा को फेंक देंगे, प्लास्टिक को फेंक देंगे, अजैविक कचरे को फेंक देंगे, तो वो क्या हो जाएगा, वो जो मिट्टी जो है ना वो क्या हो जाएगा, अनुपजाऊ हो जाएगा। मीन्स उपजाऊ रहेगा क्या, नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग समझ गए कि क्या क्या जो है प्रदूषण है, ठीक है, प्रदूषण का कारण है, पर्यावरण प्रदूषण का कारक है, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण का कारण, कि आखिर पर्यावरण प्रदूषण का कारण क्या क्या है, पर्यावरण प्रदूषण का कारण क्या है, वो तो हम लोग समझ गए थे पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार कितने प्रकार के जो, इतने प्रकार से जो है प्रदूषण फैलता है, ठीक है। लेकिन अब हम लोग जानेंगे ना कि पर्यावरण प्रदूषण का कारण क्या क्या है, ठीक है। देखिए बताया गया है कि प्रदूषण के कई अलग अलग कारण है। अगर प्रदूषण की बात करें तो प्रदूषण जो है ना अलग अलग तरह का होता है, ठीक है, जिसमें से मुख्य कारण औद्योगिक गतिविधियों का तेज होना है, जिसमें से मुख्य कारण क्या है, औद्योगिक औद्योगिक गतिविधियों का तेज होना। मीन्स आजकल क्या हो रहा है कि फैक्ट्रियों का जो चलन है ना, उद्योगों का चलन जो है ना बहुत ज़्यादा तेजी से हो रहा है, ठीक है। और उससे निकलने वाले जो कूड़े कचड़े हैं जो है ना, उसको कहाँ फेंक दिया जाता है, नदियों में फेंक दिया जाता है। जब उसको नदियों में फेंका जाता है ना तो वहाँ का जल जो है वो क्या हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। उसके साथ साथ वाहन का ज़्यादा इस्तेमाल, ठीक है, लोग क्या करते हैं आजकल जो है ना वाहन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अगर थोड़ी भी दूर जाना होता है ना तो लोग वाहन से ही जाते हैं, ना कि पैदल जाते हैं। इससे हमारा सेहत पे भी प्रभाव पड़ता है, उसके साथ साथ हमारा ईंधन भी खत्म हो रहा है, ठीक है, और प्रदूषण भी हो रहा है। फिर आगे बोला गया कि औद्योगिकरण तथा शहरीकरण को बढ़ावा, लोग क्या कर रहे हैं, शहरीकरण को बढ़ावा दे रहे हैं, वृक्षों का अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं, ठीक है। और ये सभी के कारण जो है ना लोग, ये सब के कारण क्या हो रहा है, पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है। इस प्रदूषण का कारण ये सब बनता है। उसके साथ साथ बताया गया है कि प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण जो है ना जनसंख्या का तेजी से बढ़ना है, ठीक है। क्या बोला गया है, उसके साथ साथ प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण जो है जनसंख्या का तेजी से बढ़ना है। इन सभी कारणों की वजह से जो है ना पिछले कई सालों में जो है प्रदूषण का स्तर काफ़ी बढ़ गया है। और ये सभी कारणों की वजह से पिछले कई सालों में अगर बात करें, पिछले कुछ दिनों की बात करें तो उसमें जो है ना पर्यावरण प्रदूषण जो है ना क्या हो चुका है, काफ़ी बढ़ चुका है। प्रदूषण को नियंत्रित करने के जो ना कुछ उपाय निम्न रूपों में बताया गया, ठीक है। और प्रदूषण को कैसे नियंत्रित किया जा सकता है उसके कुछ उपाय जो है नीचे दिए गए हैं।
अब देखिए इसमें से पहला आपका है कि मानव जनसंख्या वृद्धि को रोकने का प्रयास करना चाहिए। सबसे पहले क्या करना चाहिए कि मनुष्य का जो जनसंख्या वृद्धि हो रहा है, ठीक है, उसको क्या करना है, रोकना है, क्योंकि अगर जनसंख्या बढ़ेगा ना तो उससे सही सी बात है क्या कि प्रदूषण फैलेगा ही फैलेगा, ठीक है। दूसरा बात है कि नागरिकों या आम जनता को प्रदूषण के कुप्रभावों का ज्ञान कराना चाहिए, ठीक है, और नागरिकों को जो है ना और आम जनता को जो है प्रदूषण के बारे में बताना चाहिए, ठीक है, कि प्रदूषण के क्या-क्या कुप्रभाव हैं। अगर हम लोग प्रदूषण में रहेंगे ना तो हम लोग कभी भी स्वस्थ रह पाएंगे क्या? नहीं, हम, हम लोगों को जो है ना अनेक प्रकार की बीमारियां घेरे हुए रहेगी, ठीक है। फिर तीसरा है ये अधिक से अधिक वृक्षारोपण करना चाहिए, ठीक है। हम लोगों को जो है ना प्रदूषण से बचने के लिए अधिक से अधिक क्या करना चाहिए, वृक्ष लगाना चाहिए, क्योंकि वृक्ष जो है ना प्रदूषण के अवशोषक होते हैं, ठीक है, वो प्रदूषण को सोख लेते हैं। कौन? वृक्ष, ठीक है। फिर चौथा है कि उद्योगों की स्थापना शहरों एवं गांवों से दूर करानी चाहिए, ठीक है। और मान लीजिए अगर हम लोग उद्योग की स्थापना करते हैं ना तो उद्योगों की स्थापना जो है ना गाँव और शहरों से दूर जो है ना, मीन्स ऐसे जगह में जहाँ पे खुला जगह हो वहाँ पे कराना चाहिए, ठीक है। फिर फाइव में है कि कम शोर वाले मशीनों उपकरणों का निर्माण एवं उपयोग किए जाने वाले पर बल देना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए अगर आप कोई मशीन बैठाते हैं, ठीक है, कोई फैक्ट्री खोले हैं और कोई फैक्ट्री में ऐसा मशीन बैठाया जा रहा है जहाँ पे जो बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, ठीक है, तो उसको हटा करके साइलेंट मशीन जो होता है ना उसको बैठाया जाना चाहिए, ठीक है, ताकि वहाँ पे ध्वनि प्रदूषण ना हो, ठीक है। फिर छठा में बोला गया है कि शहरों, औद्योगिक इकाइयों एवं सड़कों के किनारे वृक्षारोपण करना चाहिए। ये पौधे भी ध्वनि शोषक के कार्य करके ध्वनि प्रदूषण को कम करते हैं, ठीक है। मीन्स बोला क्या है कि अगर हम लोग शहर है, ठीक है, तो शहर के किनारे जो है पेड़ लगाना चाहिए। औद्योगिक इकाई मीन्स अगर आप लोग फैक्ट्री बनाते हैं तो फैक्ट्री के किनारे भी क्या करना चाहिए, पेड़ पौधे लगाना चाहिए, ठीक है। सड़क के किनारे भी क्या करना चाहिए, पेड़ लगाना चाहिए, मीन्स वृक्षारोपण करना चाहिए, जिससे पेड़ क्या करेंगे, ध्वनि को जो है ना अवशोषित कर लेंगे। ध्वनि को क्या करेंगे, अवशोषित करके जो है ना प्रदूषण को कम करेंगे। क्या करेंगे, प्रदूषण को कम करेंगे। तो ये सब उपाय जो है ना हम लोग कर सकते हैं पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के लिए, मीन्स प्रदूषण से संरक्षण के लिए जो है ना हम लोग इस प्रकार के उपाय कर सकते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए उपसंहार में हम लोग क्या लिखेंगे, उपसंहार का मतलब है निष्कर्ष, निष्कर्ष आता है ना लास्ट में, तो उसमें क्या लिखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से लिखना है कि प्रदूषण वर्तमान समय की सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है। अगर प्रदूषण की बात करें दोस्तों तो वर्तमान समय में जो है ना, अभी के समय में प्रदूषण एक सबसे बड़ी समस्याओं में से एक है। और यह कहना गलत कभी नहीं होगा कि हम इंसानों की वजह से ही पर्यावरण प्रदूषण लगातार बढ़ता जा रहा है। और ये जो है ना हम लोग अभी भी कह सकते हैं, ठीक है, कि हम इंसानों के वजह से ही क्या हो रहा है, पर्यावरण का प्रदूषण जो है ना वो तेजी से बढ़ता जा रहा है। इसलिए हम सबको प्रदूषण को कम करने के लिए जो है ना आवश्यक कदम उठानी चाहिए। इसलिए जो है हम लोग को क्या करना चाहिए, प्रदूषण को कम करने के लिए जो है ना आवश्यक कदम उठाने चाहिए, क्योंकि अगर पर्यावरण प्रदूषित हो गया ना, ठीक है, तो पर्यावरण का संतुलन ही बिगड़ जाएगा। और जब पर्यावरण का संतुलन बिगड़ेगा तो हम लोगों का भी जीवन क्या हो जाएगा, हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो वही बोला गया है कि हम लोगों को क्या करना चाहिए, पर्यावरण को बचाने के लिए, मीन्स प्रदूषण को कम करने के लिए आवश्यक कदम उठाने चाहिए, नहीं तो एक दिन क्या हो जाएगा, पूरा पृथ्वी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये क्वेश्चन का आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो पीडीएफ के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है व्हाट्सएप ग्रुप का, Teligram group का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग Teligram group में जुड़ जाए। उसके साथ साथ इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सबका वीडियो बना दिया गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।